हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देखिए दोस्तों, SSC CHSL का आज 10 अगस्त को फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है। उम्मीद करता हूं जिनका भी 10 अगस्त को फ़र्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम था सभी का एग्ज़ाम अच्छा गया होगा। फर्स्ट शिफ्ट के 100% रियल जीके जीएस करंट अफेयर के जितने क्वेश्चन हमारे पास आए हैं वो सभी क्वेश्चन अपने डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना जिनका भी आने वाले शिफ्टों में एग्ज़ाम है, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपके शिफ्ट में भी पूछे जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट शिफ्ट में एक क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, भारत का पहला सोलर ट्री कहाँ लगाया गया है? ये करंट अफेयर का क्वेश्चन आया था आज के एग्जाम में। भारत का पहला सोलर ट्री जो है ये वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में लगाया गया है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? फिर से ममता बनर्जी हैं, ध्यान रखिएगा, टीएमसी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे कम उम्र की महिला मेयर कौन है? अब देखिए ये क्वेश्चन पहले भी एसएससी ने आपके जो जितने भी एग्जाम हुए थे अभी हाल ही में उनमें पूछा था, तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है उसी एग्जाम से। तो देखिए भारत में सबसे कम उम्र की जो महिला मेयर है ये आर्या राजेंद्रन है। कहाँ की है? तो आप कहोगे केरल राज्य की है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, किस राज्य का राजमार्ग सबसे लंबा है? 2021 के पहले पूछा है ये। देखिए उस राज्य का नाम बताना है जिसमें जो है ना राजमार्ग सबसे लंबा है, 2021 से पहले का है ये, तो महाराष्ट्र राज्य हो जाएगा आपका आंसर। और इसका जो टोटल लंबाई है एन एच फोर्टी फोर, जो कि ये सबसे लंबा राजमार्ग है, इसका टोटल लंबाई है 3745 किलोमीटर। अगर दूसरे नंबर पे पूछे तो दूसरे नंबर पे आता है नेशनल हाईवे 27, इसका कुल लंबाई है 3507 किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, मौसम विज्ञान विभाग के द्वारा कौन सा कंप्यूटर प्रयोग किया जाता है? जो मौसम विभाग होते हैं उनके द्वारा दोस्तों प्रत्यूष कंप्यूटर जो है ना वो प्रयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, कोशिका विज्ञान के जनक। देखिए कोशिका विज्ञान के जनक पूछा है तो इजी क्वेश्चन है, रॉबर्ट हुक इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? देखिए दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 ये आपका सादत रहमान को दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, अब देखिए इस क्वेश्चन में मेरे को थोड़ा सा डाउट है, कैंडिडेट बता रहा था कि नीरज चोपड़ा से कोई क्वेश्चन आया है, तो जिनका भी फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम था बताइए ये क्वेश्चन वास्तव में था। अब देखिए क्वेश्चन कंफर्म तो नहीं है, पर नीरज चोपड़ा जी का संबंध आपको मालूम होगा हरियाणा राज्य से है। और अभी ये फेमस क्यों है? क्योंकि इन्होंने दोस्तों जेवलिन थ्रो, भाला फेंक इनका ये खेल है, इसमें दोस्तों इन्होंने जो टोक्यो ओलंपिक अभी हुए हैं इसमें गोल्ड मेडल जीता है भारत के लिए। और टोटल इन्होंने इनका जो डिस्टेंस रहा 87.58 मीटर लंबा डिस्टेंस था इनके भाला फेंक का। और एशियन गेम 2018 में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, प्रोटीन किससे बनता है? इजी क्वेश्चन था ये। तो देखिए प्रोटीन जो है ये एमिनो अम्ल से बनता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 2020 में किस माह को पोषण माह के रूप में घोषित किया गया था। देखिए 2020 की बात करते हैं तो पोषण माह के रूप में सितंबर महीने को घोषित किया गया था। ये करंट अफेयर वेरी इंपॉर्टेंट है, आने वाले शिफ्टों में जिनका भी एग्जाम है ये करंट अफेयर ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था स्पोर्ट्स से रिलेटेड, किस क्रिकेटर के द्वारा स्लिप में सबसे ज़्यादा कैच पकड़े गए हैं। अब देखिए वैसे ये इंडिया के लिए पूछा है तो इंडियन क्रिकेटर राहुल द्रविड़ के नाम है सबसे ज़्यादा स्लिप में कैच। और अगर वर्तमान की बात करें पूरे विश्व भर में तो रॉस टेलर हैं न्यूजीलैंड के, 340 कैच हैं इनके नाम स्लिप में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था नागरिकता के लिए हमेशा कौन सा अनुच्छेद लागू रहता है। जो नागरिकता है, नागरिकता के लिए हमेशा अनुच्छेद 5 से 11 जो है ना ये लागू रहता है, और ये किस में है, ये भाग 2 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट की का हम प्रयोग करते हैं। शॉर्टकट की इसके एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए हम जो है ना F7 जो शॉर्टकट की होती है उसका यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था एशिया का कौन सा स्टेट जहां वन प्रतिशत जीरो परसेंट है। अब देखिए एशिया का वो स्टेट बताना था जहां वन जो प्रतिशत है वो जीरो प्रतिशत है, तो ये है अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन था मिजोरम का स्थापना कब हुआ। अब देखिए मिजोरम का स्थापना पूछा है तो 21 जनवरी 1972 को जो है ये मिजोरम का स्थापना हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आर्टिकल 64 से आया था, अनुच्छेद 64 में क्या है। अनुच्छेद 64 जो है इसमें उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना है। ठीक है, और अब जो मैं आपको कुछ क्वेश्चन करवाऊंगा ना वो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, जिनका भी सीएचएसएल का एग्जाम बाकी है अभी तक, ये क्वेश्चन आपको याद करके जाने हैं जो क्वेश्चन मैं आपको अब करवा रहा हूँ। एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, आने वाले सी जिनके भी एग्जाम हैं उनमें ये क्वेश्चन डेफिनेटली आएंगे। मोरक्को निवासी इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो ये आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे Ganesh Vasudev Mavalankar, G V Mavalankar. Next question, Bharat में पहला लोकपाल किसे बनाया गया? ये पिनाकी चंद्र घोष को बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबरीमाला मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये केरल राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का एसआई मात्रक क्या है? पास्कल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहू नृत्य किस पेड़ के नीचे सेलिब्रेट करते हैं? बिहू नृत्य को तुलसी पेड़ के नीचे सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो ये आपका मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? तो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं अनूप कुमार गोस्वामी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की किस आर्टिकल में वित्त आयोग फाइनेंस कमीशन का उल्लेख किया गया है? फाइनेंस कमीशन का जो उल्लेख है यह आर्टिकल 280 में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? बात करें दोस्तों विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की तो वर्ष 1336 में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना राज्य का जो गठन है ये कब किया गया था? देखिए तेलंगाना राज्य जो है ना, इसका गठन हुआ था 2 जून वर्ष 2014 में। तो यहाँ पे 2 जून 2014 बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबरताल वेटलैंड किस राज्य में स्थित है? देखिए जो कबरताल वेटलैंड है ये आपका बिहार राज्य में स्थित है। बिहार के सीएम नीतीश कुमार है, आपको मालूम होगा। बिहार के गवर्नर कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से, वर्तमान में श्रीलंका के प्रेसिडेंट कौन है? देखिए वर्तमान में श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट हैं ये गोटबाया राजपक्षे हैं। तो यहाँ पे गोटबाया राजपक्षे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट पुस्तक के लेखक हैं रामचंद्र गुहा। तो लेखक से और पुस्तक से बहुत क्वेश्चन आते हैं, तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। तो ये जो मैंने आपको लास्ट में क्वेश्चन करवाए हैं ना, ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है उनके लिए जिनका भी सी एच एस एल का एग्जाम अभी बाकी है, क्योंकि अभी तक दोस्तों जो एग्जाम हुए हैं ना, इनमें से ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपके। और आज वाले शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन आए थे मैंने वो आपको करवा दिए हैं और कुछ कम क्वेश्चन ही मिले हैं। और देखिए जिनका भी सेकंड शिफ्ट में एग्जाम है और थर्ड शिफ्ट में एग्जाम है, शाम को मैं आपको इसका ऑल एनालिसिस कर दूंगा 75 जीके के साथ, पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ आपको पूरा जो 10 अगस्त को ऑल शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस होगा वो शाम को हो जाएगा। तो फटाफट से आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सभी फ्रेंड्स तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे शाम को ऑल शिफ्ट के साथ। धन्यवाद।